सो फ्रेंड्स, whatsapp के ज़माने में कोई आपको डॉक्यूमेंट whatsapp करता है या उस पर लाइट नहीं है या फिर कोई टेढ़ा मेढ़ा खींच करके आपको कुछ इस तरह से अगर आपको शेयर करता है तो उसको आप कैसे करेक्ट कर सकते हो, या फिर आपको आ, कोई डॉक्यूमेंट आपको कुछ इस तरह से अगर आपको मिल जाए तो उसको आप कैसे कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं काफ़ी बेहतरीन तरीका से आप उसको काफ़ी बेहतर कर सकते हो। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को बिना स्किप के वीडियो को एंड तक जरूर देखें। सो गाइज, हम पहले आधार कार्ड को हम सीधा करके और इसको करेक्ट करके देखते हैं कि इसको हम कैसे कर सकते हैं। तो हम सिंपली क्या करेंगे, इसको अगर हमको सीधा करना है तो हम यहाँ से इसको क्रॉप टूल जो है इसको हम लेंगे और यहाँ से हम इसको ऐसे ड्रैग करके और एक आधार का शेप में हम इसको ऐसे आधार शेप में इसको क्या करेंगे, कट कर लेंगे। ठीक है, तो हम इसको यहाँ से ओके करेंगे तो फिर हम आप गाइस देख सकते हो कि इस तरह का कुछ ये आ जाएगा। फिर हम यहाँ से इस लॉक को हम हटा देंगे और कंट्रोल टी हम प्रेस करेंगे। सो गाइस, इस तरह का आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो कर्सल है इसको हम कंट्रोल के साथ यहाँ पे हम इसको ऐसे खींच के और ऐसे कंट्रोल के साथ खींचेंगे तो ऐसे ये यहाँ पे आ जाएगा। फिर हम इसको इसको भी कंट्रोल के साथ ऐसे करके गाइस हम यहाँ पे ऐसे इसको कर सकते हैं। सो गाइज आप देख सकते हो कि ये काफ़ी अच्छा हो चुका है। तो गाइज कुछ इसका लाइटिंग वाइटिंग अगर हमको करना है तो हम क्या करेंगे,
अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि हमारे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
इसका लाइटिंग करना है तो कंट्रोल कंट्रोल और अल्ट एल प्रेस करेंगे तो इस तरह से कुछ इस पर लाइटिंग भी आ जाएगा। और गाइज हम यहाँ पे लेवल भी अपने हिसाब से भी इसको मैनेज कर सकते हैं गाइस, और यहाँ से ओके करेंगे। अगर कहीं पे आपको लाइट अगर दिख रहा है नहीं है तो आप यहाँ पे सिंपली इस पे डोगल टूल्स पे आप यहाँ क्लिक करके और ऐसे आप इसको कर सकते हो। सो गाइज कोई टैक्स पे कोई अंतर यहाँ पे नहीं पड़ेगा। सो गाइज ये काफ़ी अच्छा ये आप प्रिंट आउट इसका निकाल सकते हो गाइज। फिर हम अगला देखते हैं कि हम इसको कैसे करेक्ट कर सकते हैं। तो इसको हम भी हम सिंपली क्या करेंगे, इसमें थोड़ा लाइटिंग वाइटिंग का भी हम काम इसमें करेंगे। तो हम सिंपली हम यहाँ से क्रॉप टूल लेंगे और क्रॉप टूल लेने के बाद यहाँ से गाइज हम इसको यहाँ से इस तरह से कर देंगे और यहाँ से कट कर लेंगे और फिर हम यहाँ से इसको हटा देंगे, ठीक है। और गाइज कंट्रोल टी प्रेस करेंगे और यहाँ से गाइज हम इसको सॉरी कंट्रोल के साथ हम इसको यहाँ से ड्रैग करेंगे, ठीक है, और इसको हम यहाँ से ड्रैग करेंगे, ठीक है। तो गाइज आप देख सकते हो कि ये काफ़ी अच्छा ये पेपर सही हो चुका है। तो हम इसको हम कैसे कर सकते हैं, लाइटिंग वगैरह देना है तो कंट्रोल शिफ्ट अल्ट और एल प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक गाइज यहाँ पे लाइटिंग आ चुका है। सो अगर आप देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे गाइज कुछ यहाँ पे हमको धुंधलापन दिखाई दे रहा है तो हम सीधा यहाँ डोगल टूल को का यूज करेंगे और यहाँ पे थोड़ा लाइटिंग वगैरह हम यहाँ पे कर देंगे। जहाँ जहाँ आपको दिखता है कि आपको लाइट चाहिए तो यहाँ पे आप लाइट गाइज दे सकते हो। सो आप काफ़ी अच्छे तरीके से इसको, मैं थोड़ा रफली कर रहा हूँ तो काफ़ी अच्छा आप इसको लुक दे सकते हो। अगर आप चाहो तो कंट्रोल एल के साथ प्रेस करोगे तो गाइज आप थोड़ा इसमें लिखावट का थोड़ा सा लाइटिंग करोगे तो ये थोड़ा डार्क हो जाएगा, तो काफ़ी अच्छा प्रिंट आने लगेगा। तो आप देख सकते हो गाइज कि इसको हम कैसे करेक्ट कर लेते हैं। और तो गाइज फिर अगर इस तरह का कुछ फ़ोटो हो तो उसको हम कैसे कर सकते हैं गाइज, तो उसके लिए आपको क्या करना है, इसको सिंपली वैसे ही सेम प्रोसेस है कि इसको भी आप यहाँ से ड्रैग करेंगे, यहाँ से कट कर लेंगे, यहाँ से हम जैसे कट कर लेते हैं और कट करने के बाद गाइज इसको हम क्या करेंगे, कं-, इसको भी हम यहाँ से हटा लेते हैं और कंट्रोल टी करते हैं। और गाइज यहाँ पे आपको अभी कंट्रोल के साथ नहीं, अब यहाँ पे आपको सीसी वर्जन यूज करना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो एक वार्प मोड का एक ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, इस पे आप क्लिक करेंगे। देन इसको अब जब यहाँ से ऊपर की तरफ जब आप इसको ड्रैग करोगे गाइस तो आप देख सकते हो कि ये काफ़ी हद तक ये अच्छा हो चुका है और आप जहाँ से चाहें आप उसको सही कर सकते हो। आप देख सकते हो गाइस कि आप यहाँ से आप इसको सही कर सकते हो। देन आपको जैसे आपको लगे कि ये सही हो चुका है तो आप ओके कर दें। फिर कंट्रोल टी के साथ इसको आप यहाँ से बड़ा कर लें और अपने अकॉर्डिंग इसको आप सेट कर लें।
गाइस आप देख सकते हो, गाइस आप देख सकते हो कि हम इसको काफ़ी अच्छा हम लोग कर चुके हैं। और इसको भी क्या करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट अल्ट और एल प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे लाइट आ चुका है। और जहाँ पे लाइट नहीं गया है तो हम यहाँ पे इसको सेलेक्ट करेंगे और then इसको थोड़ा सा हम बड़ा कर लेते हैं और यहाँ पे हम लाइटिंग देना चालू करेंगे। यहाँ पे जैसे सिंपली आपको ऐसे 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 करोगे तो यहाँ पे लाइटिंग आना शुरू हो जाएगा गाइस। तो इस तरह से अपने डॉक्यूमेंट को आप सीधा कर सकते हो और प्रिंट आउट काफ़ी अच्छा तरीके से आप उसको निकाल सकते हो गाइस। तो गाइस ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो गाइस फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।